अज देखना है कारगिल यूड के बारे में प्यूंकि अभी के समय में जो है किर्ति विश्मिट की शुरूआत हो चुकी है उसी के अनुसार भी अपने भारत की तिहास को भी एक बार जान लेना आवसक है तो भारत की तिहास में हम लेक्ष चलते हैं आप लोगों को जो भारत में भारत और पाकिस्तान के बीच, जो कार्गिल युद होा था, उसके बारे में बताएंगे, और यह इसलिए नाम रखा गया कार्गिल युद कि यह कारगिल के पहारी पर हो रहा था यूड और यह यूड जो है तीन माई उन्नेश सो निनान में को शुरू हुआ जो आप लोग देख सकते हैं कि कैसे स्रेना सब जो है पहार के उपर है यानि पहारी भाग पर और यह निचले भाग पर और इसी तरीके से जो है यूड लड़ा गया था और यह यूड जो है लगभाग धो महिनों से भी अधिक चला का दिशी जो है डो महिनों से भी अधिक दिनों तक चला है और कारगिल युद की समाप्ति 26 जुलाई 1999 को हुई और 26 जुलाई भारत को विजाए मिल गई यहां पज़ा कारगिल युद में पाकिस्तान को पराजाय हुआ और हिंदुस्तान को यानि भारत को विजाए मिली और उसी दिन से परतेक वर्ष 26 जुलाई को भारत में कारगिल डिवस मनाई जाती है और यह देखना है कि यह युद की क्यों हुआ था यादि कारगिल युद डिशु है युद भारत और पाकिस्तान के भी च वा था और देखिए जब कारगिल के पहारी पर पाकिस्तानी सेना नौ यहां क्या तकबादी गुस पैठी सब आकर के केक पहारी पर नहां कबना चंशा कर रिए यानि रूस और यूक्रेन के बिच अभी तीरते बिश्वीद शुरू हो रहा है यही कारण था अपने भारत और पाकिस्तान के बीच जब पाकिस्तानी स्यना आतंगबादी घुस्पाइठी सब्सक्राइब कारगिल की पहारी पर कब जाकर लिया कारगिल की पहारी पर जब पाकिस्तान की स्यना आतंगबादी घुस्पाइठी सब्सक्राइब कर लिया और भारतिय स्यना को यहां पर चुनोती देने लगा तो यहां पर जहां सब्सक्राइब भारतिय स्यना तो हतास हुआ भारतिय स्यना यहां पर बहुत ही कौम मात्रा में और इधर से पाकिस्तान की स्यना आतंगबादी बहुत अधिक मात्रा में थे पूरी कारगेल के पहारी पर कबजा स्थापित कर लिया पर यहां पर अपने भारती स्यना मतलब जो है नहीं हताश हुए यानि घबराया नहीं और पूरे डट करके जो है युद की घोषना कर दिय और इस समय अपने भारत के जो पर्धानमंत्री थे शिरी अटलब और रवीर दाज पई अ 19 frontline में जब कारगेल यूड हो रहा था यह हुआ उस माय एकने भारत के जो है पर्धानमंत्री अपने देश का हीत परणान मंत्री अटाल विहारी बास कोई आईसे ही शक्तिस्ता अईसे ही निधार शाहसी आपनी थे इसकाराव कारगिल की जो है युद में भारत की बिजय कराप्त हुआ पूरे जो है जोशुव के साथ परणान मंत्री आदे से दिया पहले तो यहां पर भारत की सऺचिय नीचे थे याने भूमी पर पर पाकिस्टान की सऺचिय पहारी पर उचायओ वाले भाग पर थे अब यहाँ पर यह स्वभाविक बात है कि उचायवाले भाग पर जो रहेगा उसको जो गोली का निशना एकदम सीरहा लगेगा, उपर से जो बॉम फेकेगा वो और नीचे आएगा, निशना पर गिरेगा, परतु अगर जो नीचे से जो उपर गोली चलाएगा, वो इतना उ पाकिस्तान के से जो जो सु जुनुन में थे, क्योंकि यह लोग पहार के उपर थे, और उपर से जो है नीचे डेदनादम कर रहे थे, परंतु तब पर भी भारती से जो यह आपर हकास नहीं हुआ, पुरे जो सु जुनुन के साथ जा यहाँ पर यूध है, लादा, और इस भहुत सारे लगाठों भीमान यह से भहुत सारे यूज हुआ कार्गिली जुन है और पूरी संबलता प्रुबक्षों कार्गिल की यूड में विजय Neец पराफ कर लिया अपना भारत और इस दिन से 26 जुलाई को परतेक वर्ष कारगिल दिवस माना रहे है जिस समय कारगिल यूड शुरू नहीं हुआ था उससे पहले भारत के परधान मंत्री अटल विहारी बाजपई पाकिस्तान गए थे यहां के परधान मंत्री से मिलने के लिए और यह भी संदी करने के लिए परंतु यह नहीं हो सका और कारगिल के यूड शुरू हो गया और अभी तिर्टी विश्विट की होर लगे हुए है रूस और यूक्रेन के बीच जिसमें रूस को जो है महुत ही सक्तिसाली देश सब साथ दे रहा है जिसमें चीन जो है यह रूस के साथ दे रहा है और पूरे विश्विब में जो है रूस से सक्तिसाली अभी कोई देश है यह नहीं तब पर भी अभी जो है यूक्रेन जो है भिरा हुआ है रूस के साथ तो जैसे भारत और पाक पाकिस्तान को थो भूल गया, कि बापस कभी पंगां महीं लेना च चलिए क्योंकि पाकिस्तान को 신द बहत है, पाकिस्तान को जटन डाता भरत है क्योंकि भरत से पाकिस्तान अलग हुआ था। भारत से न पाकिस्तान लगवा था इसलिए नहीं पाकिस्तान क्या हुआ भारत का पुत्र हुआ नी बेट और भारत क्या हुआ उसका बाप अगर कोई बाप से भीरेगा लगाई क्वछ के लिए यहां पको दीतेगा कुछ को तजर्मा यहां पाजै रहा है बाप पोही यह कि पाकिस्तान को हार हो गया और भारत को विजाई मिली इता कारगील युदु इसमें जो थे भौछ से सेना घाल भी हुए अपने भारत की सेना जो है कारगील युदु में 536 जो है मारे गये कि परंटु पाकिस्तान की सेनाम जो है 5000 से अधिक सेना मारे गए और कई घायल हो गए तो समस्थ चाये कि अपने भारत की सेना जो ही कितना मजबूत है कि उचाई वाले भाग पर जो पाकिस्तान की सेना थे उसको ख़देर करके भगा दिया और यहां पर विजय प्राप्त कर फिर हम मिलेंगे आप लोगों से एकले वीडियो में हम आप लोगों से चमाच आता है कि लगवड़न दो मेहनों से हम इस चैनल पर नहीं थे क्योंकि हमारा चैनल जो था बंध रोच चुका था हमें जो है निकाल दिया गया था यूटूब से फिर हमें जो हाई वापफ कर दिया गया फिर हम आप लोगों से परती दी नया ने वीडियो के साथ मिलेंगे अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक करके आगे शेर कर दीजिए